हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया है ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल ज़रूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन बहुत सारे वीडियोज आ चुके हैं, सभी वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले आ, देखा गया तो कुछ तो यूट्यूब के साइड से कमेंट सेक्शन से रिलेटेड कोई तो इशू चल रहा है, शायद से आप कमेंट कर नहीं सकते, कुछ लोग कर सकते हैं बट देख नहीं सकते, ऐसा कुछ तो टेक्निकली एरर यहाँ पे चल रहा है। सो सिर्फ एक आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, राइट। अगर आप चाहो तो कमेंट सेक्शन में बिंदास कमेंट कर सकते हो, मैं कभी ऑफ करता नहीं हूँ। चलो ठीक है, अभी आ जाते हैं, सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ पे अमेरिकन बाजार। अमेरिकन बाजार अभी आज के दिन इतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग नहीं रहेगा, कल का दिन अमेरिकन बाजार बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। फेडरल रिजर्व की जो न-, अ, जो भी आउटकम रहेगा इंटरेस्ट रेट से रिलेटेड वो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो आज के दिन तो चैन की सांस यहाँ पे लेगा, जब तक कोई आउटकम नहीं निकल कर आता है तब तक तो ये वॉलेटिलिटी बनी रहेगी। चलो ठीक है। सो अमेरिकन बाजार के बाद अगर हम लोग बात करेंगे आज के दिन हमारे मार्केट की, तो लगातार बिकवाली यहाँ पे जारी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे साढ़े चार हज़ार करोड़ के आसपास एफ एस ने यहाँ पे आज भी माल यहाँ पे बेचा है। तो, अ, देखा गया तो इम्पैक्ट जो रहता है वो ज़बरदस्ती रहना चाहिए, बट यस साइमल्टेनियसली 3,800 करोड़ का माल खरीदा भी गया है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं, अ, डी I S के, अ, इम्पैक्ट के कारण नेट जो इम्पैक्ट पड़ रहा है मार्केट के ऊपर वो एज़ कंपेयर टू, अ, जो मतलब जितना नीचे जाना चाहिए था उतना नहीं जा रहा है, राइट। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं यहाँ पे एफ आई एस की लगातार बिकवाली एक प्रेशर तो ज़रूर है क्योंकि डॉलर स्ट्रांग होते ही चला जा रहा है, राइट। एंड, uh, एफ आई एस कब लौट कर आएंगे इसी से रिलेटेड हर किसी की यहाँ पे फिलहाल तो मतलब इंतज़ार हर कोई यहाँ पे कर रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो टेस्ला, टेस्ला आप लोगों को पता है इंडिया में यहाँ पे आना चाहता है, बट फिलहाल बताया जा रहा है कि टेस्ला इंडिया पॉलिसी एग्जीक्यूटिव को यहाँ पे क्विट कर दिया गया है दोस्तों, क्योंकि, अ, आप सभी लोगों को पता है कि प्रॉपरली प्लान यहाँ पे एग्जीक्यूट नहीं हुआ है। मतलब इंडिया में टेस्ला आना चाह रहा था, निगोशिएशन चल रहे थे सरकार के साथ, बट कोई सफलता हासिल नहीं हुई। एंड फिलहाल ने कंपनी ने यहाँ पे जो एंट्री प्लान था इंडिया में एंटर करने का वो होल्ड पे यहाँ पे डाल दिया, ऐसा रिपोर्ट के जरिए फिलहाल तो समझ में आ रहा है। सो ज़रूर जितना टेस्ला लेट करेगा उतना ही कॉम्पिटिटर मतलब टाटा मोटर को तो अच्छा ही लगेगा, क्योंकि फिलहाल इलेक्ट्रिक व्हीकल में कौन अच्छा कर रहा है, टाटा मोटर ही अच्छा यहाँ पे कर रहा है। एंड टेस्ला जिस तरीके से एग्रेसिवली एंट्री करता है बाकी मार्केट्स में आप देख सकते हो बहुत ही ज़बरदस्त बिजनेस करता है। तो जितना डिले करेगा उतना ही टाटा मोटर और बाकी कॉम्पिटिटर्स के लिए अच्छा ही न्यूज़ यहाँ पे रहेगा। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे, अ, एमपीसी की बैठक में आप लोगों ने सुन ही लिया है कि रेट्स बढ़ चुके हैं। सो एप्लीकेशंस भी इनका स्टार्ट हो चुका है। एसबीआई की बात करें तो दोस्तों एसबीआई ने डिपॉजिट रेट्स भी यहाँ पे बढ़ा दिए, प्लस लेंडिंग रेट्स भी यहाँ पे बढ़ा दिए हैं। तो हम लोग कह सकते हैं कितने से 20 बेसिस पॉइंट से यहाँ पे लेंडिंग रेट्स आप लोगों को बढ़ते हुए देखने को मिलेंगे। कब से? अभी 15 जून यहाँ पे मतलब 12 जैसे ही बच जाएगा, उसके बाद ये रेट्स चेंज हो जाएंगे। एंड ईएमआई जो पहले थोड़ा सा सस्ता था उसके हिसाब से थोड़ा सा अभी महंगा होना शुरू यहाँ पे हो जाएगा। एंड ये मल्टीपल टाइम्स में बढ़ सकते हैं रेट्स, इसकी भी संभावना है। एटलीस्ट हम लोग कह सकते हैं इंडियन मार्केट में और नेक्स्ट एमपीसी की बैठक में भी रेट हाइक यहाँ पे हो सकता है। सो ज़रूर इस पॉइंट को भी आप लोगों ने नोट करके आगे चलना है। Then अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों, इंडियन मार्केट ठीक है, दुनिया भर के मार्केट ठीक है, बट यहाँ पे जो CRYPTO मार्केट है, यस CRYPTOCURRENCY के मार्केट में दोस्तों पूरा भूकंप चल रहा है। BITCOIN जो कि CRYPTOCURRENCY के मतलब बहुत सारे CRYPTO करेंसीज देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, उसमें BITCOIN पॉपुलर है। सो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से गिरते हुए देखने को मिल रहा है। मतलब अगर मैं एक साल का डेटा रख दूँ तो ये देखिए बिल्कुल टॉप लेवल से 65% तक हम लोग को CRYPTO यहाँ पे क्रैश होते हुए देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ एक और पॉपुलर BITCOIN CRYPTOCURRENCY देखने को मिल जाती है। ETHEREUM की अगर हम लोग बात करें, उसका भी सालाना का डेटा अगर आप चेक करोगे यहाँ पे एक साल का, तो इतना कुछ खास नहीं, मतलब टॉप लेवल से अगर मैं रफली अगर कैलकुलेट करूँ तो 72-73% तक मैसिव गिरावट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो देखा गया तो ये जो CRYPTOCURRENCY वाला मार्केट है वो मुझे ऐसा लगता है कि जिन लोगों ने भी एंटर किया होगा तो देखा गया तो वो मार्केट मतलब वैसे ही है। ये एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए कि यहाँ पे वॉलेटिलिटी नहीं रहेगी, भयंकर वॉलेटिलिटी रहती है। जैसे कि अगर आप CRYPTO मार्केट को भी इतिहास इसका चेक करोगे तो ये देखिए ज़बरदस्त वॉलेटिलिटी रहती है यहाँ पे, अप्स डाउन्स अप्स डाउन्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा यहाँ पे चलते रहते हैं। हाँ, सिर्फ एक ही यहाँ पे रिस्क है जो मैं बार बार यहाँ पे बता चुका हूँ जी, अंडरलाइन असेट की अगर हम लोग बात करें वो मिसिंग रहता है, तो इसलिए क्यों ऊपर जा रहा है क्यों नीचे जा रहा है कोई ऐसी प्रॉपरली मतलब चीज़ हम लोग यहाँ पे जज यहाँ पे नहीं कर सकते। बट हम लोग ज़रूर कह सकते हैं, जो लोग पूछ रहे हैं सर मैंने गलती से BITCOIN या फिर CRYPTO मार्केट में बहुत ही ज़्यादा हायर लेवल पे और बहुत ज़्यादा पैसा लगा है तो क्या करूँ, तो मुझे ऐसा लगता है देखिए CRYPTOCURRENCY ये जो मार्केट है CRYPTO वाला, तो इसमें बहुत बड़े बड़े लोगों का पैसा है, तो वो ज़रूर वा, वापस मार्केट को पंप करेंगे। तो फिलहाल तो हर जगह पे हम लोग को प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, कमबैक ज़रूर हो जाएगा, राइट। एंड वैसे मैंने आप लोगों को बताया कि ये बहुत ही ज़्यादा रिस्की है, 50 60 70 परसेंट तो नॉर्मल यहाँ पे अप्स एंड डाउन्स रहेगा। हमारा मार्केट इक्विटी मार्केट में माइक्रो कैप कैसे रहते हैं अप्स एंड डाउन्स, वैसे यहाँ पे चीज़ें देखने को मिल जाती है। तो मेंटली आप लोगों का वैसा प्रिपरेशन रहना चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, अमेरिका में अगर हम लोग बात करें बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड यूएस बेस्ड कंपनी की अगर मैं बात करूँ कॉइन बेस, आप सभी लोगों को पता है यहाँ पे, तो आज ही के दिन उन्होंने यहाँ पे रिस्ट्रक्चरिंग प्लान अनाउंस किया एंड उन्होंने अपने 18% के आसपास वर्कफोर्स मतलब लोगों को यहाँ पे उन्होंने कह सकते हैं जॉब से निकाला भी है बहुत सारे लोगों को, मतलब लगभग बताया जा रहा है हज़ार से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ को उन्होंने यहाँ पे रिड्यूस कर दिया है। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं ले ऑफ वाला जो परफॉर्मेंस यहाँ पे चल रहा है, सिलसिला जो चल रहा है अमेरिकन बाजार में, वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक फिलहाल तो हम लोग को देखने को मिल रहा है। उससे अच्छा तो इंडियन मार्केट का परफॉर्मेंस ठीक ठाक यहाँ पे चल रहा है। Then दोस्तों बात करेंगे रिपोर्ट के जरिए एक ज़बरदस्त न्यूज़ फिलहाल तो हम लोग को देखने को मिल रहा है। बताया जा रहा है कि आनंद महिंद्रा, हर किसी को पता है, कोई इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं। Then वेणु श्रीनिवासन जी की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, वेणु श्रीनिवासन जी की, एंड दो और यहाँ पे बड़े पॉपुलर नाम सामने यहाँ पे आ रहे हैं, उनको नॉमिनेट किया गया है कहाँ पे? As a director on the RBI board. So अभी ये देखना पड़ेगा क्या यहाँ पे वाकई में वो क्या यहाँ पे चुनकर आते हैं या नहीं, मतलब क्या यहाँ पे मतलब अब अभी तक तो जो मतलब आन-, आनंद महिंद्रा जी का नाम यहाँ पे देखने को मिल रहा है, बहुत बड़ा नाम है। सो नॉमिनेशन की इसमें है, अभी देखना पड़ेगा आगे इससे रिलेटेड क्या एक्चुअल में आउटकम निकल कर यहाँ पे आ जाता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें दोस्तों, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने यहाँ पे अप्रूवल दे दिया है AIR INDIA को। किससे related? CCI approves the acquisition of Air Asia India by Air India. So हम लोग जरूर कह सकते हैं यहाँ पे इतना एक बड़ा एक्विजिशन हो जाने के बाद AIR INDIA का मार्केट शेयर और भी बढ़ जाएगा एंड इसके चलते क्या मोनोपोली तो क्रिएट नहीं हो जाएगी। सो CCI के ओर से ये बताया जा रहा है कि कोई मोनोपोली क्रिएट नहीं होगी, बट ज़रूर कंपटीशन और भी ज़्यादा टफ हो जाएगा। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं एयरलाइन का बिजनेस ऑलरेडी कोई ऐसी खास कंपनी है नहीं फिलहाल तो लिस्टेड एंटिटी में देखा गया तो इंडिगो ही एक ऐसा है जो कि ठीक ठाक परफॉर्मेंस देता है, बाकी तो स्पाइस जेट तो छोड़ ही दीजिए, जेट एयरवेज कमबैक करने की कोशिश यहाँ पे कर रहा है एंड बाकी जितने भी है इतने कुछ खास है नहीं। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं एयरलाइन के इसमें AIR INDIA ज़रूर यहाँ पे कमबैक करने की अच्छा खासा कोशिश यहाँ पे कर रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों, यस क्रूड ऑयल की बात करें तो यहाँ पे रशिया ने रिप्लेस कर दिया किसको? Saudi Arabia as a India second biggest oil supplier. So हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि रशिया पे हम लोग अभी और भी ज़्यादा यहाँ पे ऑयल्स खरीदते ही जा रहे, खरीदते ही जा रहे हैं एंड शायद से आई होप डिस्काउंटेड ऑयल भी हम लोग को यहाँ पे ज़रूर मिलता होगा। सो हम लोग ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं जो पोजीशन है अभी इंडिया की रशिया के साथ वो और भी स्ट्रेंथन होते हुए देखने को मिल रही है। पेटीएम की बात करें, आज के दिन अच्छा खासा भागा चार परसेंट ठीक है, तेज़ी देखकर यहाँ पे, अ, इन्वेस्टमेंट के डिसीजंस को बदलना नहीं है, जब तक ब्रेक इवन पॉइंट के करीब नहीं पहुंचता है तब तक दूर ही रहना है। ROUTE MOBILE की बात करें, ज़बरदस्त यहाँ पे गिरा है, यहाँ पे सात सवा सात परसेंट के आसपास की गिरावट है। ROUTE MOBILE कैसी कंपनी, खराब कंपनी नहीं है, फ्यूचर ओरिएंटेड टाइप की कंपनी है। सो ज़रूर इसमें बने रहना आना चाहिए क्योंकि कंपनियां ऐसे वैसे नहीं, एक small cap mid cap type की कंपनी है, तो समझ में आना चाहिए कि वॉलेटिलिटी ऐसे रहेगी। हर किसी स्टॉक में इस तरीके के झटके हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। Then CAMS की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये भी कंपनी वैसे ही है, मिड कैप क्वालिटी की कंपनी है। जितने भी दोस्तों ये मिड कैप रहता है ना, स्मॉल कैप है, इसमें इसी तरीके की वॉलेटिलिटी रहेगी। बहुत सारे लोगों को तेज़ी में मज़ा आता है, बट ये गिरावट में, अभी गिरावट में तो मज़ा किसी को भी नहीं आता है, बट ये हकीकत है कि स्टॉक ऐसे ही चलते हैं। अगर आप इनके एग्रीगेट परफॉर्मेंस देखोगे फिर आपको समझ में आएगा कि हाँ कि कैसे यहाँ पे परफॉर्मेंस यहाँ पे चलता है। अगर मैं ROUTE MOBILE का भी बात करूँ तो अगर आप लोग ओवरऑल परफॉर्मेंस देखोगे तो आप समझ सकते हो। सो अप्स एंड डाउन्स यहाँ पे हर किसी स्टॉक में आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिलने ही वाले हैं। नेक्स्ट बात करेंगे INDIAMART, ये भी वैसा ही है। अगर आप इसका ओवरऑल परफॉर्मेंस देखोगे तो पाँच साल में कितना है, दो सौ परसेंट है, बट अगर आप एक साल में ही परफॉर्मेंस देखोगे तो देखिए आधा कैपिटल गायब हो गया। सो ये रिस्की स्टॉक्स रहते हैं दोस्तों, मिड कैप कंपनी है, तो ये भी आप लोगों को यहाँ पे समझ में आना चाहिए। हर वक्त मैं आप लोगों को कहता हूँ कि कोई भी स्टॉक सिलेक्ट करने से पहले उसका मार्केट कैप जरूर चेक करना, उससे एक थोड़ा अंदाजा आता है, प्लस कंपनी कितनी पुरानी है उससे अंदाजा आता है। इसका अर्थ ये नहीं ये कंपनियाँ खराब है, बट ये बहुत ज़्यादा रिस्की कंपनी, इनके ऊपर ट्रस्ट बहुत ही कम रहता है। एंड ऐसे बाजार के माहौल में जहाँ पे प्रेशर हावी है, ऐसे वाले स्टॉक्स में तो ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल जाती है। सो जितने भी इंपॉर्टेंट बातें थी सारी यहाँ पे मैंने कवर कर ली। वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।